नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती Sanskriti ias प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, 18वीं लोकसभा को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने Chunavi Dangal कार्यक्रम की शुरुआत की थी और आप सभी का भरपूर साथ और प्यार मिला। बहुत बहुत शुक्रिया। आज जो है इस कार्यक्रम के हम 50वें एपिसोड तक पहुंच चुके हैं। आज ये 50वां एपिसोड है और एक बात और बताऊं तो आज ही ये आखिरी एपिसोड भी होगा, यानी कि कल से आप इस कार्यक्रम को नहीं देख पाएंगे, कल से कुछ और आप देखेंगे, ठीक है। दूसरी कार्यक्रम आपके लिए लाएंगे हम, लेकिन आज ये आखिरी एपिसोड होने वाला है। यहाँ देखिए क्या है मध्यावधि चुनाव, यानी कि मिड टर्म इलेक्शंस की जो बात की जाती है, इसका क्या तात्पर्य है, ठीक है। अब ये देखिए, आप लोगों ने ये टॉपिक पहले भी कई बार पूछा था कि सर इसे बता दीजिए, लेकिन मैं जानबूझ के रोके था कि ये वक्त आएगा और चूंकि गठबंधन की सरकार बनने की स्थिति आ गई थी, वही सरकार बने भी है। जब जब भी गठबंधन की सरकार बनती है तो फिर ये जो मिड टर्म इलेक्शंस वाला मुद्दा है यह चर्चा में आ जाता है। इसीलिए मैंने सोचा कि सब टॉपिक तो हमने बात कर ही लिया, जितने भी चुनाव से संबंधित बहुत सारे मुद्दे थे हमने बेहद आसान और व्यवहारिक भाषा में जितनी भी मेरी समझ है आप तक पहुंचाने की मैंने पूरी कोशिश की है। आप लोगों ने भी बहुत साथ दिया। अब ये जो टॉपिक है वह इसलिए कि जैसा कि आप जानते हैं, इस बार जो चुनाव हुआ और इस बार जो चुनाव हुआ उस चुनाव में किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं आया। यहां पर देखते हैं जनरल इलेक्शन का रिजल्ट। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट पे हम आ चुके हैं। आप जानते हैं कि भारत में लोकसभा का 543 सीट है, यानी कि अगर किसी भी एक दल को बहुमत में आना है तो उसे 272 का जादुई आंकड़ा तक पहुंचना पड़ेगा। अगर बात करें पिछले दो टर्म में तो बीजेपी अकेले ही ऐसी पार्टी बन गई जो कि 272 का आंकड़ा पार कर ले गई। अगर 2014 के इलेक्शन की बात करेंगे तकरीबन दो सौ अस्सी बयासी सीट आया था। 2019 वाले इलेक्शन यानी कि 17वीं लोकसभा में बीजेपी को अकेले ही 303 सीट आ गया था। लेकिन इस बार की स्थिति कुछ अलग रहा। कहा तो बहुत कुछ गया अब की बार 400 पार, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आया। यहां पर अगर देखते हैं कि 543 में किस पार्टी को कितना सीट आया है, तो यहां पर अगर आप देखेंगे बीजेपी को 240 सीट आया है। 240 सीट तक जाकर के बीजेपी सिमट गई, जबकि 272 बहुमत के लिए लाना था। इसके बाद देखेंगे कांग्रेस ने यहां पर सुधार किया है अपने पिछले दो बार के परफॉर्मेंस में और 99 तक पहुंच गई। हालांकि दो आंकड़े तक ही सिमट के रह गई, तीन आंकड़ों तक नहीं पहुंच चुकी, नर्वस 90 में रह गई, 100 का आंकड़ा नहीं पार कर सकी। तो ये सब चीजें हम जानते हैं। अब यहां पर एक बात समझिए, सरकार बनाने के लिए 240 पर्याप्त नहीं होता है, 272 चाहिए। तो इस बार क्या था, भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर कर तो आई, तो यहां पर यह अपने अन्य घटक दलों पर निर्भर हो गई। इनका जो गठबंधन है वह एनडीए गठबंधन है और विपक्ष का इंडिया अलायंस रहा, इंडिया ब्लॉक, ठीक है।
तो अब जो है अपने बाकी घटक दल पर यह निर्भर रह गई। और बाकी घटक दल में की अगर मैं बात करूं तो एक तो इनका रहा टीडीपी, टीडीपी को आया 16 सीट और जदयू, जदयू को आया 12 सीट। इसके अलावा कई और छोटी-छोटी पार्टियां भी इनके साथ शामिल रही। लेकिन दो मुख्य घटक दल की बात करूं, टीडीपी और जदयू, तो टीडीपी जो तेलुगु देशम पार्टी है, आंध्र प्रदेश की क्षेत्रीय पार्टी है और चंद्रबाबू नायडू हैं, मुख्यमंत्री भी आंध्र प्रदेश के हुए बने हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो उनकी भूमिका काफी महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि टीडीपी को जो सीट आया है इस बार वह 16 आया है और जदयू बिहार की रीजनल पार्टी है और नीतीश कुमार जी की पार्टी है, 12 सीट लेकर के ये आए हैं। तो ये दोनों जो है सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाए हैं। अब ये देखा जाएगा कि ये कब तक टिकते हैं। ये जो मध्यावधि चुनाव है ना, ये इन्हीं दोनों पर निर्भर करेगा। 4 जून को मतगणना हुआ था, 9 जून को शपथ ग्रहण समारोह भी हो गया राष्ट्रपति भवन में। मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ले लिए। उन्नीस सौ बासठ के बाद ये पहले ऐसे व्यक्ति रहे हैं जो लगातार 3 बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लिए हों। ठीक है, ये मसला सब समझ गए। एक सूचना है, Sanskriti ias के द्वारा नया फाउंडेशन बैच शुरू किया जा रहा है 28 जून शाम के 6:30 बजे से। और यहाँ पर देखेंगे फाउंडेशन कोर्स का तात्पर्य है कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही एक साथ पढ़ा दिया जाएगा। हाइब्रिड कोर्स ऑफलाइन और ऑनलाइन तीनों ही माध्यम में उपलब्ध रहेगा। आपको नामांकन के लिए nine triple five one two four one two four या फिर Sanskriti ias के वेबसाइट पर विजिट करना है, या फिर Sanskriti ias का ऐप डाउनलोड करके इसके विषय में विस्तृत जानकारी लेकर के नामांकन करा सकते हैं। ठीक है, तो अब जैसा मैंने कहा कि गठबंधन की सरकार है और गठबंधन की सरकार जो है 10 साल मनमोहन सिंह भी चला चुके हैं, 2004 से लेकर के 2014 तक। एक बार मीडिया के समक्ष मनमोहन सिंह जी ने कहा था गठबंधन की सरकार की कुछ मजबूरियां भी होती है। हालांकि गठबंधन की सरकार चलाने में मनमोहन सिंह जी बेहद सफल निकले। यह देखा जाएगा कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी क्या गठबंधन की सरकार चला पाएंगे, क्योंकि मोदी साहब को गठबंधन की सरकार चलाने का जरा भी अनुभव नहीं है। जब ये मुख्यमंत्री रहे गुजरात के तब भी इन्हें पूर्ण बहुमत आता रहा और पिछले 2 टर्म में भी इन्हें पूर्ण बहुमत आया है। तो पहली बार ये प्रैक्टिस करने वाले हैं। अब देखिए, मैं 2-3 फैक्ट आगे चल के बताऊंगा, आप भी इस बात को मानने के लिए राजी हो जाएंगे कि संभव है इस बार जो है यह सरकार, ये जो एनडीए की गवर्नमेंट है, मोदी जी प्राइम मिनिस्टर हैं, संभव है शायद 5 साल का अपना कार्यकाल पूरा ना कर पाए और बीच में ही सरकार कभी ना कभी गिर जाए। ये संभावना बताई जा रही है। कुछ कारण बताऊंगा, आप भी मानने को मजबूर होंगे। कांग्रेस के लीडर हैं, छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं बघेल साहब, इन्होंने ये बताया है, शंका जाहिर किया है कि यह सरकार जो है 5 साल का कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएगी और बीच में ही गिर जाएगी। कांग्रेस नेता राहुल गांधी यह बात कहते हुए नजर आए हैं। यहाँ पर सीट बता दिया गया है, भाजपा 240, पहले भी मैंने बताया, टीडीपी 16, जेडीयू 12 और शिवसेना एकनाथ शिंदे जो है 7 सीट लेकर के। इसके अलावा देखेंगे जो रामविलास एलजेपी की जो पार्टी है, अच्छा, चिराग पासवान जी की पार्टी, वह पाँच सीट लेकर के आई है, तो वह भी एक घटक दल है। उसके अलावा हम भी इनके साथ है। अब देखिए मध्यावधि चुनाव होता क्या है। देखिए ये चुनाव जो होता है ना, इस तरह के चुनाव को कहा जाता है कि जब भी आप जानते हैं भारत में लोकसभा का जो चुनाव का जो लोकसभा की जो अवधि होता है वह पाँच साल का होता है, यानी कि सरकार को पाँच साल चलना है, उसके बाद इलेक्शन होगा। लेकिन सरकार अपने पूर्ण कार्यकाल को पूरा नहीं कर पाती है, पाँच साल नहीं चल पाती है, बीच में किसी भी वजह से सरकार गिर गई, चाहे जो है कि अल्पमत में आ गई, कोई भी गठबंधन में है तो उसके घटक दल भाग गए, किसी भी स्थिति में सरकार पाँच साल के कार्यकाल को पूरा नहीं कर पाएगी, बीच में गिर जाएगी, तो फिर चुनाव में जाना पड़ेगा और उस तरह के चुनाव को midterm election कहते हैं, मध्यावधि चुनाव कहते हैं। यानी कि पूरा नहीं, यहाँ से चल कर के ये जगह था, इस जगह से चल के इस जगह पर आना था, लेकिन यहाँ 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 कहीं भी गिर गई तो ये मध्य हो गया, इस दो बिंदु का मध्य हो गया और यहाँ सरकार गिरती है तो मध्यावधि चुनाव हो गया। ये लोकसभा के संदर्भ में भी माना जाएगा, किसी भी राज्य के विधानसभा के संदर्भ में भी माना जाएगा। अब यहाँ पर कहते हैं वजह को लेकर के बातें, दो तीन बातें तो मैं आपको पहले ही बता देता हूं। एक तो यहाँ अल्पमत में वर्तमान सरकार है, इस बात को आप जान रहे हैं, 240 सीट ही बीजेपी को आई है, हमने अभी बताया। अब देखिए यहां पर एक बात समझ सकते हैं कि अगर ये सरकार गिरती है तो बहुमत बाकी किसी दल को भी तो नहीं है, तो वहां पर फिर चुनाव में जाना पड़ेगा। दूसरी स्थिति देखिए, इनके जो घटक दल है ना वह टीडीपी और जेडीयू, ठीक है, तो इनके घटक दल को लेकर के बहुत शंका कहा जाता है। नीतीश कुमार जी और यहाँ पर चंद्रबाबू नायडू, ये दो ऐसे व्यक्ति हैं जिन पर जो है बैसाखी के सहारे ये सरकार चल रही है। ये दोनों व्यक्ति, अगर चंद्रबाबू नायडू जी की बात करूं तो 2018 में एनडीए छोड़ के ये गए थे, जेल भी गए थे और इनका मानना है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के वजह से ही जेल गए थे, समझ सकते हैं। चुनाव से ठीक पहले ही एनडीए में शामिल हुए हैं। हालांकि विधानसभा चुनाव जो आंध्र प्रदेश में हुआ वहां भी बीजेपी इनके साथ मिलकर के लड़ी है। तो एक बात समझ लीजिए, इनका जो है एनडीए से आने जाने का रिश्ता रहा है, तो ये बाहर जा सकते हैं इस गठबंधन से। एक वजह समझ लीजिए, पहली वजह चंद्रबाबू नायडू, दूसरी वजह नीतीश कुमार। नीतीश कुमार इतनी बार एनडीए में आए गए हैं कि अब जो राजनीतिक विश्लेषज्ञ है उन्होंने गिनती करना बंद कर दिया है। उन्होंने कहा एक बार जब फाइनल सब कुछ हो जाएगा आखिरी में गिन लेंगे कि कितनी बार आए कितनी बार गए, तो कुछ कहा नहीं जा सकता है। एक और उदाहरण नीतीश कुमार जी का बताना चाहूंगा। जब 2012 में गोवा अधिवेशन हुआ था भारतीय जनता पार्टी का, उस समय नरेंद्र मोदी जी का नाम जो है घोषित किया गया था कि इन्हीं की अगुवाई में लोकसभा का चुनाव बीजेपी लड़ेगी। उस वक्त नीतीश कुमार खासे नाराज हो गए थे। नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री तब भी हुआ करते थे, अब भी हैं, शायद आगे भी रहें, क्योंकि उनकी स्थिति ही ऐसी है कि पार्टी उनकी कहीं भी रहे, कितना भी सीट आए, मुख्यमंत्री वही रहते हैं। ठीक है, अच्छी किस्मत है। कहने का तात्पर्य है 2012 में ये नाराज हो गए थे कि नहीं प्राइम मिनिस्टर जो है कैंडिडेट नरेंद्र मोदी साहब को नहीं बनना चाहिए। और उस वक्त एनडीए का हिस्सा हुआ करते थे। इन्होंने आनंद फानन में ये कह दिया था नाराजगी जताते हुए कि एनडीए से बाहर जा रहे हैं। उस समय से अंदर बाहर का खेल चल रहा है। तो उस वक्त नरेंद्र मोदी ही वह चेहरा थे जिनके अगेंस्ट में एनडीए से बाहर जाने की बात कर रहे हैं और आज की तारीख में उन्हीं नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए ये एनडीए में शामिल हैं। तो हो सकता है आगे चल के किसी बात से नाराज हो जाए और एनडीए छोड़ करके ये वापस से चले जाएं। और ये जब भी नाराज होते हैं पता ही नहीं चलता है कि क्यों नाराज होते हैं, बस ये चले जाते हैं। आगे की बात दो पॉइंट बता दिया, तीसरा पॉइंट बता देता हूं। आंध्र प्रदेश और बिहार दोनों ऐसा राज्य है जो यह मांग करता है कि उसे विशेष राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए। क्योंकि 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग एक स्टेट बन गया तेलंगाना। और यहाँ पर समझिए, आंध्र प्रदेश की आर्थिक अगर कहेंगे राजधानी तो वह हैदराबाद, हैदराबाद उसकी राजनीतिक राजधानी भी रही लेकिन आर्थिक राजधानी भी। हैदराबाद के इर्द गिर्द ही आंध्र प्रदेश की अर्थव्यवस्था चलती रही, लेकिन हैदराबाद जो है बंटवारे में तेलंगाना में चला गया। अब आंध्र प्रदेश में अमरावती को राजधानी बनाने की बात कही जा रही है। तो कहा जा रहा है चंद्रबाबू नायडू के द्वारा लंबे समय से मांग करते रहे कि आप हमें विशेष राज्य का दर्जा दीजिए, क्योंकि उस वक्त जो नीति आयोग के द्वारा कहा गया कि बंटवारे के बाद आंध्र प्रदेश को हम ठीक ठाक बजट देंगे, लेकिन उतना बजट पर्याप्त नहीं हुआ। उस वक्त मनमोहन सिंह सरकार में हुआ करते थे और ये नाराज हुए थे इस बात से। ये ऐसे व्यक्ति हैं जो धरना पे भी बैठे थे, थे इन सब चीज़ों को लेकर के। तो अगर आगे चल के आंध्र प्रदेश को नहीं मिलता है स्पेशल स्टेट का दर्जा तो मामला बिगड़ सकता है। यही बात नीतीश कुमार लगातार कहते रहे। नीतीश कुमार भी ये कहते रहे कि झारखंड अलग हो गया 2000 ईस्वी में बिहार से, और इस वजह से क्या हुआ कि बिहार के पास खेतीबाड़ी बच गया और झारखंड में जो हमारा जितना खनिज संपदा है वो झारखंड में चला गया। तो बिहार एक पिछड़ा और गरीब राज्य हो गया, ऊपर से लैंडलॉक स्टेट है। लैंडलॉक स्टेट कहने का मतलब है वह चारों तरफ से किसी न किसी भूमि से सटा हुआ है, समुद्री सीमा को साझा नहीं करता है। तो जाहिर सी बात है एक समस्या उसके लिए यह भी हो जाता है। तो यह भी जो है लगातार केंद्र की सरकार से बिहार के लिए स्पेशल स्टेटस का मांग करते रहे हैं। अब अगर ये दोनों पूरा नहीं होता है तो आगे चल कर के यह मामला बिगड़ सकता है। तो ये दो तीन वजह हो गया। चौथा वजह आपको मैं एक चीज और बताना चाहूंगा, वह वजह है 2026। 2026 अब कहेंगे ये क्या मसला है। देखिए 2026 में कहा जा रहा है कि चूंकि आप जानते हैं वन नेशन वन इलेक्शन की बात, one nation one election, one nation one election में क्या हुआ रामनाथ कोविंद साहब जो कि पूर्व राष्ट्रपति भी रहे हैं, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी और उसने अपना रिपोर्ट भी राष्ट्रपति महोदया द्रौपदी मुर्मू जी को सौंप दिया है कि आगे इसके सहारे हम बढ़ सकते हैं। मैंने कई बार चर्चा की है इसके प्रावधान पे, तो आज नहीं चलता हूं। 2026 एक ऐसा साल होने वाला है जो निर्णायक, क्यों कह रहा हूं, क्योंकि 2025 यानी कि अगले साल जो है वह बिहार में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और 2027, 2027 जो है वह उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। वन नेशन वन इलेक्शन कहा जा रहा है कि मोदी गवर्नमेंट की जो अभी सदन से पहले जो कैबिनेट मीटिंग वगैरह होगा उसमें इसे लाया जा सकता है। तो सरकार यहाँ पर, केंद्र सरकार ये कोशिश करेगी कि यहाँ पर जो है बिहार में जो 25 में चुनाव होने वाला है तो विधानसभा की अवधि को एक साल के लिए बढ़ा ले, 2026 तक लेके चले जाएं। और उत्तर प्रदेश में 5 साल जो है 2027 में पूरेगा। क्योंकि आप जानते हैं कि दूसरी बार जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बने हैं उत्तर प्रदेश में, वो 2022 में बने थे, तो 2022 और 5 2027, तो 2027 तक उन्हें मुख्यमंत्री बने रहना है। लेकिन यह कोशिश की जाएगी कि यहाँ पर एक साथ चुनाव कराने के लिए उत्तर प्रदेश का जो 5 साल का कार्यकाल है उसे एक साल कम कर दिया जाए और 4 साल में ही इलेक्शन करा लिया जाए। ये स्थिति आता है तो ये दोनों बड़ा स्टेट जो है 2026 में इलेक्शन करा रहा होगा। एक बात समझ लीजिए, अब यहाँ पर कहते हैं कि दिल्ली की सत्ता में यदि किसी को बैठना है दिल्ली के गद्दी पर, तो उसकी जो गाड़ी है वह पटना और लखनऊ होकर के ही आनी चाहिए। क्यों कहा जाता है? चूंकि उत्तर प्रदेश में 80 यहां पर समझ लीजिए लोकसभा का क्षेत्र है और बिहार में 40 है, तो कुल मिलाकर के हो गया 120। 272 चाहिए सरकार बनाने के लिए, 120 तो यही दो स्टेट दे दिया। अब समझ लीजिए, बिहार ने इस बार जो है एनडीए को 30 सीट दिया है, 12 सीट जो है बीजेपी को मिला है, 12 जदयू को मिला है, 5 जो है चिराग पासवान जी को मिला है, एक हमको मिला है। ठीक है, तो ये 30 दिया। लेकिन उत्तर प्रदेश में मामला खराब हो गया बीजेपी का, तकरीबन 33 सीट के आसपास जाकर के सिमट गए और यही वजह रहा कि वो पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त कर सके, बहुमत के 272 के आंकड़े से बहुत दूर नजर आए। तो यहां पर ये चीजें जो है संभव है, यहां पर कुछ अगर रिजल्ट बदलता है, मन मुताबिक नहीं होता है, तो इन दोनों जगहों पर यूपी और बिहार के वजह से संभावना ऐसी है कि मध्यवर्ती चुनाव कहीं घूम फिर करके आ ही ना जाए। तो ये तीसरी च-, वजह हो गई। एक वजह और समझ लीजिए, एक वजह यह है कि आरएसएस को लेकर के पिछले कुछ दिनों में लगातार जो है मोहन भागवत काफी मुखर दिखे और उन्होंने नाम न लेते हुए अहंकारी तक कह दिया कि सत्ता में बैठे लोगों को। इसके अलावा मणिपुर की भी चर्चा उन्होंने कर दी और कहा कि डेढ़ साल से मणिपुर शांति की राह देख रहा है। दूसरी बात, आरएसएस के दूसरे सीनियर लीडर इंद्रेश कुमार जी ने भी यहां पर अहंकारी तक कह दिया सत्ता पक्ष में बैठे लोगों को। तो ऐसी संभावना बताई जा रही है कि नरेंद्र मोदी, अमित शाह और इधर आरएसएस में सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है।
अभी दो तीन दिन पहले ही गोरखपुर में अधिवेशन था और वहां पर जो है ये मोहन भागवत आरएसएस के संघ प्रमुख हैं, वो वहां पर गए थे, योगी भी मिलने गए थे। तो ये मसला भी कुछ वहां कह रहा है कि दाल पकी होगी, कुछ ना कुछ हुआ होगा। एक बात और बता देता हूं, यह सूचना मिला, बहुत जगह से चर्चा चला मीडिया में कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जो है वह योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद से हटाए जाने की बात कही जाने लगी। ठीक है, जिस तरह से मध्य प्रदेश से शिवराज सिंह चौहान को हटाया गया, हरियाणा से खट्टर साहब को हटा दिया गया, कई ऐसे जगह से हुआ, तो कहा गया कि योगी साहब को भी जो हटाया जा सकता है। हालांकि आरएसएस के वजह से कहा गया कि ये चीज़ हो नहीं पाया। अगर इस तरह की कुछ चीज़ें होती है तो समस्या होगा। चुनाव के बाद अगर आपको ठीक बाद की बात पता हो तो देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने अपने इस्तीफे की पेशकश की बात की। इसको जोड़ करके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से देखा गया कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी ने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, तो अगर फडणवीस यहां से इस्तीफे की पेशकश करते हैं तो योगी जी पर भी नैतिक दबाव बनेगा और नैतिकता के आधार पर वह भी इस्तीफा की पेशकश कर देंगे। तो यहाँ पर मोदी और शाह जो है शायद उनकी मुराद जो है पूरी हो जाए, लेकिन ऐसा होता हुआ कुछ नजर नहीं आया। ये सब बातें हैं, मीडिया में चलती हुई बातें हैं, कितना सही है कितना गलत है ये बात की बातें हैं। तो ये सारे ऐसे फैक्ट हैं जो जान के लगता है क्या संभव है मध्यावधि चुनाव हो जाए। इसके अलावा नरेंद्र मोदी जो हैं अपने फैसले को लेने के लिए काफी कठोर माने जाते हैं, उनमें कितना लचीलापन आएगा ये तो समय बता पाएगा। दूसरी बात, गठबंधन की चल, सरकार चलाने का उनको किसी प्रकार का विशेष जो है वह अनुभव नहीं है। इस स्थिति में क्या हो सकता है, सरकार जो है वह गिर सकता है। इसके अलावा नरेंद्र मोदी सरकार जो है कई बिल लेकर के आने वाली है, जैसे कि मैं आपको बता देता हूं, और कई कानून ला, बिल लाई भी है, कई योजना भी लाई है जिसको लेकर के गठबंधन के जो साथी हैं, घटक दल हैं, उनके साथ विवाद चल रहा है। चलिए उदाहरण के तौर पर बताता हूं, जैसे कि सरकार बना भी नहीं था, शपथ ग्रहण समारोह हुआ भी नहीं था, और जदयू के महासचिव हैं केसी त्यागी, उन्होंने कहा कि हम अग्निपथ जो स्कीम है, अग्निवीर वाला स्कीम, उस पर सरकार के साथ सहमत नहीं है, समीक्षा करना पड़ेगा। और सरकार समीक्षा की बात कर भी रही है, तो संभव है इस तरह के डील फिर अगर ज़्यादा होंगे तो फिर सरकार चल नहीं पाएगी। नरेंद्र मोदी का ये नेचर नहीं कि लगातार झेलते रहेंगे, वो फिर चुनाव में आ जाएंगे, वो फिर चाहेंगे कि चुनाव हो जाए। तो ये सारी समस्या वहां पर हो सकता है। इसके अलावा आपको मैं बताऊं, वन नेशन वन टैरिफ की मांग की जा रही है नीतीश कुमार के द्वारा। लगातार वो कह रहे हैं कि पूरे देश में बिजली का बिल एक समान होना चाहिए। बिहार जैसे राज्य के लिए वो कह रहे हैं कि बिहार सरकार जो है ऊंचे दर पर बिजली बिल खरीदती है और फिर अपने कंज्यूमर को, अपने यहाँ के निवासी जो है उसको कम रेट पे देती है। सरकार को इससे नुकसान होता है राजस्व का। तो इसलिए कह रहे हैं कि अब देश में चूंकि बिजली उत्पादन सरप्लस है, जब हमारे पास सरप्लस नहीं था तो समझ में आता था, अब तो हम बाकी देशों को बेचते भी हैं, तो फिर वन नेशन वन टैरिफ क्यों ना हो जाए। यदि ये सब बातें नहीं माना जाता है नीतीश कुमार का तो संभव है वह भी छिटक सकते हैं। तो ये भी कुछ एक मुद्दा बन सकता है। इसके अलावा अगर मैं आपको बता दूं तो सीए को लेकर के, सीएए ये जो है यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ये मामला आगे चलकर के फंस सकता है। इसके अलावा यूसीसी बिल एक पड़ा हुआ है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, और उसमें निश्चित तौर पर जो है जदयू कहीं ना कहीं बसती नजर आएगी। तो ये सारे इतने बिल हैं, इन सब चीज़ों को किस तरह से सरकार लागू करा पाएगी यह देखना होगा। एक अहम बात और भी यहाँ समझ लीजिए, पोर्टफोलियो का जो बंटवारा होना था इसमें नाराजगी की बात बताई जा रही है कि जदयू और टीडीपी दोनों को पोर्टफोलियो सही नहीं मिला, यानी कि सही मंत्रिमंडल नहीं मिला। जो बिग फोर फाइव मिनिस्ट्री था, जैसे कि होम मिनिस्ट्री, जैसे कि डिफेंस मिनिस्ट्री, जैसे कि आप कह सकते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री, जैसे कि एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री, इस मिनिस्ट्री में कोई बदलाव नहीं किया गया और कहा गया कि जो है फाइनेंस वगैरह जो घटक दल मांग रहे थे लेकिन वह नहीं दिया गया। सारे महत्वपूर्ण मंत्रालय बीजेपी अपने पास ही रखी। तो आगे चल करके इसमें भी कुछ न कुछ समस्या हो सकता है। इसके अलावा एक और बात समझिए, स्पीकर का पद बहुत महत्वपूर्ण होता है लोकसभा को चलाने के लिए, सरकार को चलाने के लिए। टीडीपी के द्वारा यह कहा गया कि हमें स्पीकर का पद दीजिए, लेकिन बीजेपी नहीं देना चाहती है। अभी एक दो दिन में चीजें क्लियर हो जाएगा, तो ये देखना होगा कि किस तरह से ये मामला आगे बढ़ता है। कभी ना कभी संभव है स्पीकर के पद को लेकर के मामला फंस जाए, टीडीपी नाराज हो और सरकार से बाहर चला जाए। एक पॉइंट और, इस बार विपक्ष जो है कमजोर नहीं है, इस बार विपक्ष बहुत अधिक मजबूत होने वाला है और संभव है कि विपक्ष की ये चुनौती सरकार के लिए असहज करने वाली सदन के अंदर होगा। तो अगर सरकार पूर्ण बहुमत में नहीं है तो कामकाज कराना बहुत मुश्किल होने वाला है। क्योंकि राजनीतिक जो स्थिति है वो चाहे आंतरिक राजनीति हो या वैश्विक राजनीति हो, अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो, अंतर्राष्ट्रीय नीति हो, सरकार को अपने घटक दलों को साथ लेकर के अब चलना पड़ेगा और नरेंद्र मोदी के लिए ये टेढ़ी खीर होने वाला है। इस सब के अलावा एक और पॉइंट है जिससे आप सहमत हो जाएंगे कि मध्यवर्ती चुनाव हो सकता है, वह यह कि इतिहास के पन्ने को पलट के देखिए, गठबंधन की सरकार का भविष्य बहुत अच्छा नहीं रहा है, उसकी आयु बहुत बेहतर नहीं रही है। हाँ, यहाँ मैं इतना बताना चाहूँगा कि 2004 से लेकर के 2014 तक मनमोहन सिंह जी की जो सरकार रही वह गठबंधन की सरकार रही 10 साल, फिर भी उसने ठीक-ठाक तरीके से अपना अवधि पूरा कर लिया। लेकिन प्राइम मिनिस्टर खुद को आगे आकर के कहे कि गठबंधन की सरकार की कुछ मजबूरियां होती है, यानी कि समझौता बहुत सारा करना पड़ा और स्थिति यह हुई कि गठबंधन की सरकार में सभी घटक दल को संतुष्ट करने के लिए समय-समय पर बहुत सारे करप्शन हुए और बहुत एक्शन नहीं लिया गया। स्थिति यह है कि कांग्रेस आज जो है आप समझ सकते हैं सत्ता से बहुत दूर है, बहुत कम सीटों पर सिमटती हुई नजर आई। बीजेपी ये नहीं चाहेगी कि आगे चल करके उसका हश्र भी यही हो, इसलिए वो समझौता नहीं करना चाहेगी। अगर समझौता करती है तो घटक दल नाराज होंगे, फिर क्या होगा, सरकार गिरेगी और midterm election हो सकता है। गठबंधन की सरकार का जरा मैं आपको इतिहास बता देता हूं।
देखिए, देश में तकरीबन इस तरह की स्थिति देखेंगे कि उन्नीस सौ नवासी से लेकर के, ठीक है, यहाँ पर समझ लीजिए, उन्नीस सौ नवासी से लेकर के और 2014 तक की लगभग स्थिति देख लीजिए, यह जो है वह गठबंधन की सरकार ही रही है। यहाँ पर बड़ा डावाडोल स्थिति रहा। और 90 की दशक की अगर मैं बात करूं तो उस समय तो राजनीतिक अस्थिरता देश में चरम पर था। इससे पहले भी 77 में देखेंगे, इमरजेंसी के बाद ठीक जो चुनाव हुआ था, जनता पार्टी जीत करके आई थी, कांग्रेस हार गई थी, उसके बाद भी चीज़ें बहुत सही नहीं हुआ था। जैसे देखिए 1977 में गठबंधन की सरकार थी, मोरारजी देसाई जो है प्रधानमंत्री बने थे, दो वर्ष 126 दिन ही अपनी सरकार चला पाए थे, उसके बाद सरकार गिर गई थी। उसके बाद उन्नीस सौ उन्यासी में फिर से जो है चौधरी चरण सिंह किसान नेता, ये फिर से जो है ये प्रधानमंत्री बनते हैं। इस बार इन्हें भारत रत्न भी दिया गया और इनके पोते को जयंत सिंह को जो है मंत्रिमंडल में शामिल भी किया गया है, उन्हें राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार और राज्य मंत्री भी दिया गया है। एक, एक सौ सत्तर दिन तक ही प्रधानमंत्री रह पाए। उसके बाद जो है यहाँ पर अगर देखेंगे 1980 में फिर मध्यावधि चुनाव देखने को मिल गया। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी में देखेंगे गठबंधन की सरकार वीपी सिंह 343 दिन जो है वह प्रधानमंत्री रह पाए, एक साल से भी कम। 1990 में गठबंधन की सरकार में देखेंगे चंद्रशेखर प्रधानमंत्री रहे, केवल 223 दिन ही प्रधानमंत्री ये रह पाए। उन्नीस सौ इक्यानवे में फिर क्या हो जाता है, मध्यावधि चुनाव हो जाता है। उन्नीस सौ छियानवे की स्थिति देखिए, गठबंधन सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बनते हैं, बीजेपी पहली बार सत्ता में आती है, बीजेपी का कोई लीडर पहली बार प्रधानमंत्री बनता है, केवल तेरह दिन ही ये सरकार चला पाए। उन्नीस सौ छियानवे में गठबंधन की सरकार फिर बनती है, एस डी देवगौड़ा जो कि कर्नाटक से आते हैं प्रधानमंत्री बनते हैं, केवल 324 दिन प्रधानमंत्री रहते हैं, यानी कि एक साल से भी कम। उन्नीस सौ संतानवे में फिर से सरकार बनती है और गठबंधन की सरकार होती है, इंद्र कुमार गुजराल यह जो है फिर प्रधानमंत्री बनते हैं और केवल 332 दिन सरकार अपनी चला पाते हैं, एक साल से कम। फिर उन्नीस सौ अंठानवे में मध्यावधि चुनाव हो जाता है, उन्नीस सौ अंठानवे में फिर गठबंधन की सरकार बनती है और अटल बिहारी वाजपेयी जो है दोबारा से प्रधानमंत्री बनते हैं और इस बार जो है वह केवल तेरह महीना अपनी सरकार चला पाते हैं, ये सरकार फिर गिर जाती है चूंकि गठबंधन की सरकार रहती है। और उन्नीस सौ निन्यानवे में फिर मध्यावधि चुनाव हो जाता है, उसके बाद फिर अटल बिहारी वाजपेयी आते हैं और फिर ये मामला आगे बढ़ता है। उस समय से ही लेकिन गठबंधन की सरकार चल ही रही थी, लेकिन हाँ वह गठबंधन की सरकार जो है सही से चल पाई। अटल बिहारी वाजपेयी भी पाँच साल चला लिए, मनमोहन सिंह दस साल चला लिए थे। कुल मिलाकर के देखिए इस दौर में यहाँ से अगर नब्बे में देखेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, लगभग छः प्रधानमंत्री जो है यहाँ बदल चुके हैं। तो यह स्थिति गठबंधन की सरकार का रहा है। गठबंधन की सरकार का जो है इतिहास बहुत अच्छा नहीं है भारत में, और जब जब देखा गया है कि कोई ताकतवर प्रधानमंत्री रहा है तो वह गठबंधन की सरकार में नहीं रहेगा। यह पूरी दुनिया में देखा गया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अपने नेचर के अनुकूल देखेंगे तो वह बहुत सख्त माने जाते हैं निर्णय लेने के लिहाज से, तो वह गठबंधन की सरकार में कितना सहज हो पाते हैं ये तो समय ही बताएगा, या फिर आपको 2026 में यह सरकार गिरती हुई नज़र आ सकती है और देश को, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को मध्यावधि चुनाव के लिए तैयार रहना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को मिड टर्म इलेक्शन के लिए पूरी व्यवस्था कर लेनी चाहिए। ये सब संभावना है, संभव है कि ये सरकार पाँच साल चल जाए और चल जाए तो अच्छी बात ही है, क्योंकि देश में राजनीतिक स्थिरता होना बेहद जरूरी है। राजनीतिक स्थिरता होगा तभी नीति निर्माण में स्थिरता आएगा और इससे आर्थिक स्थिरता आ पाएगा, तभी हमारा और आपका सबका कल्याण है, और नहीं होता है फिर तो मध्यावधि चुनाव है ही। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, आपको भी लगता है सरकार बीच में ही गिर जाएगी? कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। आपको लगता है कि सरकार पाँच साल तक चल पाएगी? जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू के नेचर पर आप मुझे जरूर लिखिए और गठबंधन की सरकार का जो इतिहास रहा है उससे जोड़ करके मुझे चीज़ें बताइए। जो मैंने पाँच छः कारण बताया है कि ये इन वजहों से सरकार गिर सकती है, वो पाँच छः कारण आपको क्यों वाजिब लगता है या नहीं लगता है, अपने विचार जरूर लिखिए। मैं फिर से आप सभी को thank you कहता हूँ, क्योंकि दो महीने पहले मैंने इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी Sanskriti ias के इसी चैनल पर, और इलेक्शन को देखते हुए मैंने ये सोचा था, हमारी पूरी टीम ने सोची थी कि क्यों ना एक ऐसा सीरीज लाया जाए जिसमें चुनाव से संबंधित जितने मुद्दे हो सकते हैं, संवैधानिक मुद्दे, कानूनी मुद्दे हो सकते हैं, उन सब पर बारीकी से बात किया जाए, आसान भाषा में लोगों के को ये सब बताया जाए, ताकि उनकी जो जागरूकता है चुनाव को लेकर के वह तकनीकी पहलू के साथ, बिल्कुल कानूनी बातों के साथ वह बढ़ सके। और कोशिश भी हमारी यही रही और आप सबों ने भरपूर साथ भी दिया। आज ये पचासवां एपिसोड है, तो आज ये पचासवां यानी कि हाफ सेंचुरी हम लोग लगा लिए हैं, हमने साथ में ये काम किया है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जितना मैंने पचास एपिसोड में आकर के आपको बताया है, आप लोग उससे संतुष्ट होंगे, सेटिस्फाई होंगे। हमारा पूरा ये कार्यक्रम कैसा लगा चुनावी दंगल का ये कार्यक्रम कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। अभी तक Sanskriti ias चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और एक चीज़ और बता दूं कि यही नौ बजे रात के इसी समय पर कुछ ही दिनों में आपको कुछ अलग कार्यक्रम देखने को मिल जाएगा और मैं उम्मीद करता हूं आपको वो कार्यक्रम भी हमारा पसंद आएगा। तो आप नौ बजे बने रहिएगा। आज ये कार्यक्रम खत्म हो रहा है, लेकिन फिर दूसरे कार्यक्रम, कार्यक्रम के साथ मैं ही आपके सामने उपस्थित हो जाऊंगा। अपना बेहद ख्याल रखिए और चुस्त दुस्त तंदुरुस्त बने रहिए। शुक्रिया।